नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इस गोल्ड में आपका स्वागत। और स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर हम आज लेके आए हैं आपके लिए भृंगराज आयुर्वेद की एक बहुत शानदार जड़ी बूटी जिसका नाम है भृंगराज। इसको शुद्ध नाम भृंगराज के नाम से जाना जाता है, प्राय इसी नाम से सब जानते हैं। देहाती लोग इसे भांगरा कहते हैं। और ये एक बारह वर्ष महीने पैदा होने वाला ये पौधा है और इतने सरलता से इसके बीज जहाँ डाल दो वहीं ये पैदा हो जाता है। और इसकी पहचान इसकी सफ़ेद रंग की छोटी गुंडियाँ होती है और पत्ते ऐसे पुदीने की तरह तीखे होते हैं। उन पत्तों को हाथ में लेके यूं अगर मसलोगे आप तो देखते देखते ही हाथ हरे से काला हो जाता है। उसका रस देखते देखते ही हरे से काला हो जाता है। इसी तरह ये सिर के बालों को काला करता है। और इसके अलावा इसमें इतने पोषक तत्व होते हैं जिनका धातु पतला पड़ गया हो, वीर्य कम बनने लग गया हो, उनके लिए भी ये रामबाण दवा है। इसके अलावा लीवर, लीवर संबंधी रोगों के लिए भृंगराज बहुत दिव्य औषधि है। इसके कई प्रकार बने हुए आते हैं बाजार के अंदर। प्लीहा के अंदर भी ये काम करता है। और जिनकी अग्नि मंद पड़ गई और भूख नहीं लगती, उनको जिनको वजन बढ़ाना है तो वजन बढ़ेगा इसको सेवन करने से। लेकिन जिनका वजन बढ़ा हुआ है वो अगर इसका प्रयोग करेंगे तो उनका वजन नहीं बढ़ेगा। ये इसमें एक खासियत है। ये भृंगराज इस ये कैसे बनता है, इसमें क्या-क्या चीज़ें होती है और इसके अंदर सबसे बड़ा एक गुण जो है वो है कॉन्स्टिपेशन। आज कब्जी के बहुत रोगी होते हैं और कब्ज होने से, शरीर में कब्ज होने से मल अंदर सड़ता है और वो मल सड़ करके और दूषित वायु पैदा करता है और वायु हमारी नसों द्वारा घूम करके और हमारे शुद्ध रुधिर को दूषित करते हैं और रुधिर जब अशुद्ध हो जाता है तो शरीर के अंदर नाना प्रकार की बीमारियां होती है। आंखों के सामने अंधेरा सा छाना और छाना, इस तरह की कई प्रॉब्लम्स खड़ी होती है। देखिए, सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि भृंगराज सव, भृंगराज सव का मतलब ये होता है आसव। आसव का मतलब ये होता है लिक्विड। लिक्विड का मतलब होता है पीने के लायक। जितने भी आयुर्वेद के अंदर जहां आसव लगता है वो पीने की दवा होती है, लिक्विड के अंदर मिलती है। तो इसके अंदर ये भृंगराज का आसव किस तरह बनता है, इसका नाम है भृंगराज आसव। देखिए, भृंगराज का रस एक हजार पच्चीस तोला, गुड़ 800 तोला, हरड़ बत्तीस तोला, इनको मिला करके और मर्तबान में भरकर पंद्रह दिन तक रख देवें। फिर पीपर, जायफल, लौंग, छोटी इलायची, दालचीनी, तेज पत्ता, नागकेशर, ये प्रत्येक आठ आठ तोला जो कूट करके चूर्ण बना करके इसके अंदर डाल दें और पंद्रह दिन पड़ा रखें और पंद्रह दिन के बाद में इसको छान लेवें। इसकी विधि हम एक बार आपको फिर बता देते हैं, जिनको शौक है वो घर पे बना सकते हैं और नहीं तो ये हर जगह बाजार में आपको बना हुआ मिलता है और इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं कि इसके अंदर कोई गड़बड़ हो, बहुत सस्ता है, बढ़िया है। हाँ तो देखिए, भृंगराज का रस एक हज़ार पच्चीस तोला, गुड़ आठ सौ तोला और हरड़ बत्तीस तोला। इन सबको आप और कुछ नहीं है तो मिट्टी के पुराने घड़े के अंदर भर के रख देवें और पंद्रह दिन तक रख देवें, ऊपर पैक कर देवें इसको कपड़े मिट्टी से। उसके बाद इसमें पीपर, जायफल, लौंग, छोटी इलायची, दालचीनी, तेज पत्ता, नाग केसर, ये प्रत्येक आठ आठ तोला लेकर के इनका जो कुटा चूर्ण करके और इसमें मिला दें और फिर पंद्रह दिन तक इसको पड़ा रखें, यानी कि एक महीना तक ये पड़ा रहेगा। उसके बाद इसको खोल करके और कपड़े से छान लेवें। ये भृंगराजोत्सव आपका तैयार है। और ये देखिए, डायबिटीज के पेशेंट को थोड़ा कम लेना चाहिए क्योंकि इसमें गुड़ है। तो ये लिखते हैं रसतंत्र सार के जो लेखक लिखते हैं कि ये धातु से इसको ठीक करता है, पुरानी खांसी को ठीक करता है और शरीर को पुष्ट करता है। ये आसव बल कारक, बाजीकरण और जो स्त्रियां गर्भ धारण नहीं करती है उनके लिए बहुत लाभदायक है। इसके अलावा इस आसव का उपयोग कब्जी के अंदर बहुत अच्छा होता है, जिनको बद्धकोष्ठ बोलते हैं हिंदी में कब्ज को, उसके अंदर ये बहुत बढ़िया काम करता है। ये मैंने आपको बता दिया कि इस तरह से मल सड़ करके और खून को खराब कर देता है, उसको ये ठीक करता है। और ये सब होने से, कब्जी होने से थकावट और पित्त विकार होते हैं, उल्टी होने का मन होता है और थोड़े में थक जाते हैं, पेट वायु से भरा रहता है और प्यास का नाश हो जाता है, जीभ के ऊपर मेल रहती है, सिर में दर्द रहता है, नींद आनी कम हो जाती है, कमर में दर्द और बार बार बुखार आने रहता है, हृदय की शीतलता होती है, मानसिक अक्षमता और मूत्राघात, यकृत वृद्धि यानी कि लीवर बढ़ जाना, प्लीहा वृद्धि, गल ग्रंथियों की वृद्धि, सर्वांग शोथ, मधुमेह, अन्य प्रकार के मेद, पांडुता, अंतरशय, कर्क स्फोट यानी कि कैंसर तक। देखिए कब्जे होने से कितने तरह की बीमारियां होने की ये संभावना रहती है।
ये संधिवात भी पैदा करती है, यानी कि जोड़ों में दर्द, आमवात भी ये पैदा करती है, कैंसर तक को ये पैदा करती है। इसके अलावा धातु से यानी धातु को पतला कर देती है और इसकी उत्पत्ति ये भृंगराजस्व रोक देता है। जिनको ये सब लक्षण हो गए हैं कब्जी होने की वजह से, उन लक्षणों को भृंगराजस्व का सेवन करने से वो रुक जाती है, अपनी जगह रुक जाती है और स्त्रियों का गर्भाशय शुद्ध हो जाता है। और इसको भृंगराजस्व को लेने से भूख खूब लगती है। इसके लेने से बद कोष्ठ मिटता है, यानी कि कब्जी का नाश होता है और शरीर बिल्कुल शीतल हो जाता है और कोई भी हानि पहुंचाने का काम इसका नहीं है। भृंगराज से शरीर को कोई हानि नहीं पहुंचती। भृंगराजस्व के साथ सिद्ध घृत या एरंड तेल के सदृश स्नेह विरेचन देने से विशेष लाभ होता है। जिनको बहुत ज़्यादा कब्जी होती है तो वो भृंगराज के साथ में थोड़ा सा कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल डाल के लेंगे तो उनको पाखाना बिल्कुल साफ होगा और कोई साइड इफेक्ट, बैड इफेक्ट नहीं होगा। तो आपको मैंने भृंगराजस्व का ये बताया है और ये लिक्विड के अंदर हर फार्मेसी बनाती है, ज़्यादा महंगा नहीं है। आप इसको खरीदें। कब्जी की इधर उधर की दवा न खा करके, उन सब में सनाई होता है जो आंतों को शिथिल करती है। आप भृंगराजस्व का प्रयोग करें, आपकी कब्जी ठीक होगी। एक कब्जी ठीक होने से आपके अनेक रोग ठीक होंगे, अपने आप ठीक होते जाएंगे। दो तोला सुबह लेनी, यानी कि 20 ग्राम लेनी। मेरे से बाद में भाई पूछते हैं कि मात्रा कितनी, तो मैं बता देता हूँ। दो तोला सुबह, दो तोला पानी में मिला के खाना खाने के बाद, और इसी तरह रात को खाना खाने के बाद आप इसको एक महीना ले सकते हैं, दो महीना ले सकते हैं, तीन महीना ले सकते हैं। भृंग राजस्व इसको लेने से मैं बताना भूल गया, आपके सिर के बाल जो आज समय में पक जाते हैं वो इससे ठीक होंगे। किसी को पीलिया हो रहा हो वो इससे ठीक होता है। अगर किसी को पीलिया हो रहा हो तो इसका एक प्रयोग हम और बता देते हैं। ताजा भृंगराज का रस 10 ग्राम और 10 ग्राम शहद, इनको मिला करके सुबह शाम चाटने से एक हफ्ते के अंदर पीलिया ठीक होगा, ठीक होगा, ठीक होगा। ये हमारा आजमाया हुआ है। और जिनको कई भाई कहते हैं, कई मेरे दोस्त कहते हैं कि हमारा वजन नहीं बढ़ता, तो मैं स्टाम्प पे लिख के दे देता हूँ वो एक महीना तक ये प्रयोग भृंगराज का रस 10 ग्राम, 10 ग्राम शहद इनका सुबह और शाम को एक महीने तक अगर चाट के प्रयोग कर ले तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि उसका वजन बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता। अगर फिर भी उसका वजन नहीं बढ़ता तो इसका मतलब है उसके शरीर के अंदर और कोई व्याधा है अथवा और कोई बीमारी है, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। वजन बढ़ाने के लिए इससे बेहतरीन और कोई चीज नहीं, कोई चीज नहीं। देखिए, मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो आप सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने खान पान का ध्यान रखें। आप स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें, ये मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ। जय श्री राम।